और अब फटाफट एक नजर आज की कुछ और बड़ी खबरों पार आतंग की वुरहान वानी की मौत के एक महीने से ज़ादा भी जाने के बाद भी पाकिस्तान इसे भुनाने में लगा हुआ है पाकिस्तान अधिकरित कश्मीर को भारत का हिस्सा बताने के बाद पड़ों से मुल्ख तिल मिला उठा है अब पाकिस्तान के गुरिह मंतरी चौज़ी निसार अली खान ने राजनाट से पूचा है कि भारत बताएं कि वैं हमें कौन सा पाठ पढ़ाना चाता है साथी खान ने कहा कि कोई भी पाकिस्तानी कश्मीरियों पर हो रहे अत्याचारों को लेकर चुप नहीं रहने वाला है निसार अली खान ने एक प्रेस कॉंफरेंस में कहा कि पाकिस्तान कोई पाठ नहीं पड़ेगा निसान ने कहा कि कोई भी विवाद बिना वारता के कैसे सुलग सकता है इसके बार निसान ने कहा कि अगर वे भारत के दवदवे घुसे और कश्मीर पर कबजे का पाथ पढ़ाना चाहते हैं तो मैं भारती गुर्य मंत्री को साफ कहना चाता हूँ कि पाकिस्तान किसी के अधीन में ही रहेगा ना ही कोई पाकिस्तानी कश्मीर के मौजूदा हालात को स्विकार करेगा कश्मीर मसले को लेकर कल आयोजित सरवदलिय बैठट में प्रधान मंती नरेंटर मोदी ने एक बड़ा बयान दिया है प्यम मोदी ने सपर्श शब्दों में कहा कि पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर भारत का अभिन हिसा है सूद्रों के मताबिक PMODI ने कहा कि पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर जमुकश्मीर का अभिन पिस्सा है कश्मीर मसला बिना P.O.K. के लोगों को सामिल किये हल नहीं किया जा सकता यही नहीं पीम ने कहा कि P.O.K. के वो लोग जो दूसरी जगा रह रहे हैं उन्हें भी वारता में सामिल किया जाना जरूरी है इसे पहले राजनात सिंग्मे लोग सभा में कश्मीर गिंसा पर चर्चा के दरान कहा था कि पडोसी पाकिस्तान से अब बात पाक अधिकृत कश्मीर पर भी पोगी उन्होंने ये भी कहा था कि कश्मीर मसले पर सरकार सभी पक्षों से बात करने को तयार है गाजियाबाद में हुए जानलेवा हमले में गंभी रूप से घायल वीजेपी नेता ब्रिचपाल तेवतिया की हालत में तेजी से सुधार हो रहा है अभी तक तेवतिया के तीन आपरेशन किये गए हैं और उनके शरीम में फसी हुई सारी गोनिया निकाल ले गए हैं उनके हालत स्थिर बनी हुई है इस बीच पुलिस ने इस खमले के छे आरोपियों को गिर्फार कर लिया है इन आरोपियों में बागपत में पदस्थ एक महिला कॉंस्टेबल सुनिता भी है पुलिस कॉंस्टेबल सुनिता के मताबिक उसे पूरी प्लानिंग की जौनकारी नहीं थी लेकिन वो तेवतिया से बगला नहीं न चाहती थी क्योंकि उसी की वज़ा से उसके पती राकेश हसन पूरिया की मौत हुई पुलिस सूत्रों के मताबिक इस मामले में राजनगर में एक फ्लाट को लेकर रंजिश का मामला सामने आ रहा है सूत्रों के मताबिक वारदात में इस्तमाल की गई फॉचिनर गाड़ी आठ जून 2016 को गुड़गाओं से चोड़ी की गई थी गाड़ी गुड़गाओं की ही एक कंपनी के नाम से रेजिस्टर है पुलिस ने 1.47, 2.9 mm पिस्टल, राइफल सहिप कई हतिया वरामत किये हैं इस मामले की जाच की जा रही है सुप्रीम कोट ने दिल्ली NCR से 2000 सीसी इंजिन वाली गाड़ियों के रेजिस्टरेशन पर लगे बैन को हटा लिया है बैन हटाने के साथ की सुप्रीम कोट ने एक तुज़ी ग्रीन सेस लगाने का ऐलान किया है ये टैक्स एक्स शोरूम प्राइस पर लगाया जाएगा पोर्ट के मताबिक ये आगे तै किया जाएगा कि 2000 सी से कम वाले डीजल इंजिन पर ये टैक्स लगाया जाएगा या नहीं Automobile Industry ने 2000 सी सी वाले वेहिकल के बैन्ड के फैसले को National Green Tribunal में ये कहते हुँ चनाती दी थी कि इसकी वज़ा से इंडस्ट्री घाते में जाएगी पिछले साल दिसेंबर में नाश्ट्रीन सेमिनल ने दिल्ली एंसियान में गाणियों की संख्या में लगातार इजाफे को देखते हुए 2000 सी सी डीजल इंजिनों वाली गाणियों पर बैन का एलान किया था देश के प्रसिद सरोध वादक उस्ताद अमज़द अली खां का वीज़ा अवेदन शिक्रवार को बिटिश उचायोग ने नामनजूर कर दिया अमज़द अली खां ने इस पैसले पर हैराने जताई है सत्र वर्षी अमज़द अली को 17 और 18 सितंबर को रायल फेस्टिवल हॉल में दो कारिक्रम प्रेश करने है इसमें कारिक्रम शास्त्रिय गाय का शुभा मुगदल के साथ है वीज़ा अवेदन शुकराने की वज़़ा पर बिटिश उचायोग के प्रवक्ता ने कहा कि मिशन वेक्तिगत मामलों पर टिपनी नहीं करता खान ने अपने फ्रिट में विदेश मंत्री फिश्मा सुराज को टैग करते के लिखा मेरा यूके वीज़ा नामन्जूर कर दिया गया फ्रेम और शांती का संवेश लाने वाले पनकारों के लिए बहुत दुखाद शरूद उपादक ने लिखा कि सत्तर के दर्शक से वे लगबग हर साल बिटेन में प्रस्तूती वेते रहे हैं लेकिन इस बार वीज़ा नामन्जूर किये जाने से वे परिशान है अमरिका में फिल्म अभी नेता शारूख खान को रोके जाने पर अजम् खान ने P.M. नरेंदर मोरी पन लिखशन असादा है उन्होंने प्रधान मंत्री को कमजोर और कम हमत वाला बताया अजम् खान ने कल शारूख के सवाल पर कहा देश में मोधी और देश के बाहर मोधी जी के मित्र बराक उबामा जीने नहीं देते लोग आखिर कहा जाए अभी हाल ही बीजेपी के कुछ विधायक बीजेपी में सामे हुए इस पर आजम ने कहा इस वक्त बीजेपी केंद्र में हैं ये विधायक वहां ज्यादा कमाई के लिए गए होंगे बीजेपी में अब कुछ रह नहीं गया इसलिए बीजेपी में लंबा हाथ मानने गए हैं आजम खान ने कहा नरेंद्र मोदी अपरागियों को सजाद देने के वज़ाए गोली मानने की कह रहे हैं ये कमिटेट क्राइम है वेसियार पी सी के मुझ्षृरिम है प्रधान मंत्री गोली मानने के लिए ऐसे कहे कर बेवकूफ बना रहे हैं जैसे देश को अकाउंट में रुपए डानने वाले की बात कहे कर अगा गया था संसत का इस बार का मॉंसून सत्र सरकार के लिए काफी अच्छा रहा मोदी सरकार की ज्यस्की पास करवाने की कोशिश प्रंगलाई इस संसोधन बिल पर विपक्ष का संयोग पाने में सरकार कामियाब रही सरकार के लिए पिछले काफी समय से ज्यसकी के लिए विपक्ष खास्ताओर से कॉंग्रेस को मनाना मुश्किल हो रहा था जो इस सत्र में सपल हुआ इसके अलावा सरकार बाल स्रम रोक्थाम एवं नियमन संशोधन विधायक 2016 बेनामी लेंदेन रोक्थाम विधायक 2015 प्रिन वस्तूली से सम्मंधित संशोधन विधायक और कस्तुती सुभीधा विधायक पास करवाने में भी सपल रही इस बार का मौंसिन सत्र 18 जुलाई को शुरू हुआ और 12 अगस्तक चला इस सत्र के दौरान लोकसभा और राजसभा की बीज बैठके हुए लोकसभा में कुल 121 घंटे कामकाज हुआ हंगामे की कारण 6 घंटे 30 मिनित का समय बरबाद हुआ लेकिन सदस्यों ने 18 घंटे ज्यादा समय बैठकर कामकाज मिस्टाया दुसरी और राजसभा में 112 घंटे काम काज हुआ जबकि हंगामे के कारण 20 घंटे का समय बर्बाद हुआ लेकिन इस बर्बाद हुए समय की भरपाई सदस्ते उने बाद में कुछ और समय बैठ करती यूपी के बुलंद शहर में हाईवे पर हुए गैंगरेप मामले में एसकी सरकार को करारा जटका लगा है इस मामले पर इलाबाद हाई कोट ने अखिलेश सरकार को जम कर फटका लगाए और इस पूरे फ्रकरन की सीबी आई जांच के भी निर्देश किये इस मामले की अगले सुनवाई अब 17 अगस्त को होगी हाला कि अखिलेश व्यादव ने पहले ही एक बयान में साफ कहा था किवे इस घटना की सीबी आई जांच के लिए तयार है अब हाई कोट की फटकार के बाद ये तो साफ हो गया कि अखिलेश सरकार की कानून व्यवस्था कितनी सजद है सीबी आई जांच से अखिलेश सरकार की कानून व्यवस्था की पोल तो खुलेगी ही और साथ की साथ इस पूरे प्रक्रन में बरती गई सरकारी लापरवाई ही भी सामने आएगी फिलहार सरकार को हाई कोट के ओर्डर की कॉपी का इंतिजार है जिसके बाद ग्रिये विभाग उसका अध्यान करके अपनी सिफारिज भर सरकार को भेज़ देगा दिल्ली महीला आयोग ने पिछले 10 महीने में दिल्ली के 54 पुलिस टेशनों को 82 नोटिस भेजे हैं बताया जाता है कि इन फानों ने रेप से जोड़े मामलों की जनकारी आयोग को नहीं दी दिल्ली महीला आयोग ने आंकरे जारी करते हुए बताया कि फानों में तैनाथ SHO को नोटिस जारी किया गया है इसमें लिखे जवाब के साथ ये बताने के लिए कहा गया है कि दिल्ली महीला आयोग को रेप से जोड़ी शिकायतों के बारे में तुरन जनकारी क्यों नहीं दी गई आयोग के मताबिक 82 मामलों में दिल्ली पुलिस ने नियम का पालन नहीं किया रिपोर्ट में कहा गया थी 82 मामलों में से 36 रेप के मामलों में पुलिस ना बालिक है आयोग ने बताया कि 82 में से 24 मामले ऐसे भी थे जहां काउंसलर को रेप के मामले और शिकायत की जनकारी ही नहीं दी गई 45 मामलों में फायार दर्ज होने और पीडितों का मेडिकल होने के बाद काउंसलर को जनकारी दी गई थी दिल्ली हाई कोट ने एम्स के इंद्व सरकार और दिल्ली सरकार को एक ब्रेंट यूमर मरीज की याचिका पर नोटिस देकर 24 अगस तक जबाब मांगा है ब्रेंट यूमर की आखरी स्टेज पर पहुँच चुकी 45 साल की मीरा देवी ने याचिका लगाई है कि उसे एम्स ने जल्द ही से जल्दी इलाज की ज़रूरत है लेकिन देश के सबसे बड़े अस्पताल एम्स ने मीरा की सरजुरी करने के लिए उन्हें दो साल बाग की तारिख दी है मीरा दो बच्चों की मा हैं उन्होंने कोट को गुहार लगाई है कि सरजुरी नहीं हुई तो कुछ महीने भी बोल जिन्दा नहीं रहेगी एम्स ने मीरा को सरजुरी के लिए अगस 2018 की तारिख दी है जब मीरा ने एम्स के डॉक्टरों से जल्दी तारिख देने की बात की तो उन्हें प्राइबिट वॉर्ड बुक करवाने की सलह दी गई एम्स में प्राइबिट वॉर्ड की कीमत 1.25 लाक सुपए है मजबूर मीरा ने उसके बाद दिल्ली हाई कोट का दर्वाजा खट खटाया मीरा ने जल्द से जल्द मुफ्त लाजपानी के लिए कोट में अपनी आशिका दरच कराई भारती समुदाय में लापता विमान की खोच के लिए अब तक कि सबसे गहन अवियान में अब तक मिनी नाकामी के बावजूद अब आशा जगी है कि 22 जुलाई को लापता हुए वाई सेना के विमान का किसी भी तरह का मलबा समुद्र में तैरता मिल सकेगा हाला कि अभियान की निगरानी कर रहे नौ सेना के वरिष्ठ अतिकारियों का कहना है कि अभियान एक नए चरण में पहुँच गया है जिसके तहट अब समुद्र के तल में विमान के अब शेशों को ढूनने की कोशिश की जा रही है बायू सेना के परिवहन विमान ए N32 पर 29 लोग सवा थे जब इसने खराब मौसम के बावजू चिन्नाई सिपोर्ट ब्रेयर के लिए उडान भरी थी और थोड़ी की देर बाद आपदा का कोई सिगनल दिये बिना ही गायब हो गया पिछले करीब तीन हफ्तों में विमानों ने हजार घंटे से ज्यादा की उरान भरी है एक समय तो लापता विमान की तलाश में 28 जहाज और एक पंडूबी को भी लगाया गया था इस दोरान बंगाल की खाड़ी के जिस बड़े इलाके में तलाशी अभियान चलाया जा रहा है अमेरिका के रिपॉब्लिकन पार्टी के राश्ट्रपती पद के प्रत्याशी डॉनल्ड ट्रॉम्प, राश्ट्रपती वराक उबामा और डिमोकर्टिक पार्टी के राश्ट्रपती पद की प्रत्याशी हिलेरी क्लिंटन को इसलामिक स्टेट का ये संस्तापक परार देने क अपने बयान से पीछे हट रहे हैं इस बीच एक नए सर्वशेशन से पता चलता है कि हिलेरी के खिलाफ आठ नवेंबर को होने वाले आम चुनाव में ट्रम्प तीन महतपूर्ण राज्यों में अपना अधार खोते जा रहे हैं वाल स्रीट जॉर्नल और NBC के ज़ारी सरेक्षन के मताबिक निरनायक राज्यों में ट्रम्प का समर्थन घटता जा रहा है जन संक्या के कारण राश्ट्रपती चुनाव में ये तीनों राज्ये निरनायक धुमी का अधा करेंगे उधर ट्रम्प की रिपब्लिकन पादी अपने उमीदवार के पक्ष में एकता बनाने की कोशिश में जुटी थी है हालाकि अपने बायानों को लेकर ट्रम्प की आलोच नाखोती रहती है पूर्व होकी खिलारी धनराज पलाई ने नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि रियों में विजे गोयल को कौन जानता है उन्होंने ये खुर्सा उस थबर पर दर्फ्राया जिसमें बताया गया था कि भार्तिय खेल मंत्री विजे गोयल के उलम्पिक के नियमों को तोड़ने की वज़ा से अंतराश्च्य उलम्पिक समीती नराज है पिलई ने कहा कि भारत में लोग उन्हें काफी हत्व देते हैं लेकिन उलम्पिक में ऐसा नहीं होगा बुदवार को आयोजकों ने धमकी दी थी कि वो गोयल का एक्राडिकेशन प्रत कर देंगे उनका आरोप था कि मंतरी और उनके साथ चलने वाले लोग प्रतिबंधित शेत्रों में भी जा रहे हैं रियो उलम्पिक आयजक समीती के वैनेजर सरहा पीटरसन ने भारती उलम्पिक प्रमुख को चिठी लिखकर ये बात कही चिठी में उन्होंने चेतावनी की बात मंतरी को बताने के लिए भी कहा चिठी में ये आरोप लगाया गया है कि मंतरी के साथ जो लोग है वै काफी आफ्रमप और हसभ्य है दुनिया के सरवशेष्ट फुटबॉल खिलाडियों में शुमा लियोनल मेसी ने अब कहा कि वै अपने देश से प्यार की वज़ा से राश्च्री टीम में वापसी करेंगे पिशले दिनों बेहत प्रतिष्टित कोपा अमारिका टूर्नमेंट के फाइनल में खरा प्रदर्शुन के बाद वोने अपने देश अंतराश्चे फुटबॉल से सन्यास की घोष्ट ना की थी इस दिगज फुटबॉल खिलाड़ी की प्रबंधन कमपनी की और से शुकरवार को एक बयान जारी किया गया है इसे मेसी ने कहा मैंने सन्यास के बारे में गंभीरता से सोचा लेकिन अपने देश और इस जर्सी के लिए मेरा प्यार बहुत जादा है कई फैंच उनसे सन्यास के फैसले को वापस लेने के लिए गुहार लगा रहे थे अरजिंटीना के राष्टपती मोरेसिया, मिक्रीक और मेसी के आइडल डियोगो मेरा डोना ने भी उनसे अपने पैसले पर दोबारा विचार करने की गुजारिश की थी भारती क्रिकेट टीम ने डेरिन सेमी अंतराश्ट्री क्रिकेट स्टेडिया में वेसिंडीज के साथ जारी तीस्वे टेस्ट मैट के चौथे दिन कल का खेल खत्म होने तक दूसरी पारी में तीन विकेट पर 157 वन बनाकर 280 रनों की एहम बड़त हासिल कई है भारत ने अपनी पहली पारी में रवी चंदरन, अश्विन और रिधीमान सहा की बहतरीन शतकिये पारीयों की मदद से 353 रन बनाएं और फिर चौथे दिन भुवरेश्वर कुमार के 33 रन देकर पांच विकेट लेने की उम्दा गेंदवाजी की बदालत वेसंडीज की पहली पारी 225 रनों पर समिट थी तीसरे दिन का खेल बारिश के कारण नहीं हो सका था भारत में चौथे दिन का खेल फात्मा होने तक 49 ओवरों का सामना करते हुए तीन विकेट पर 157 रन बना लिये हैं उप कप्तान अजिंकर रहाने 51 और रोहिट शर्मा 41 रनों पर नाबाद लाते हैं इस न्यूज बुलिटिन में फिल हाल इतना ही ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए जोड़े रही मेट्रो टीवी से नमस्कार